ये है 12th class के 2023 का MODEL PAPER। अगर इसको तुम लगा लेते हो तो 22 FEBRUARY को हिंदी का एग्जाम है तुम 2024 का, तो उसमें तुम 100 नंबर लेके आने वाले हो। यहाँ पर 100 नंबर का पेपर होता है, पूरा 100 नंबर लेके आने वाले हो 12th class वाले हो। तो इसलिए वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना, इसमें किस तरीके से क्वेश्चन सॉल्व करना है, 100 नंबर किस तरीके से लेके आना है और कौन सी गलती नहीं करना है, किस तरीके कॉपी में लिखना है, पूरा ए टू जेड पूरी चीज़ बताने वाला हूँ। तो इसलिए वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना। और 100 नंबर लाना कितना आसान है हिंदी में, तुम देख कर तुम कहोगे कितना हलवा पेपर आता है हिंदी का। ये 2023 में MODEL PAPER पूछा गया था, 24 में एकदम बिल्कुल सेम ऐसे आने वाला है। 22 FEBRUARY एग्जाम में बहुत ही कम टाइम बचा है, तो इसलिए इसको MODEL PAPER पूरा तैयार करके चले जाना। 80 से 90% यही से तैयार होने वाला है। अगर तुम इसको लगा लो 80% से 90% ये वाला यही MODEL PAPER से आने वाला है, तो इसलिए वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना। बहुत ही सिंपल तरीके से बताने वाला हूँ किस तरीके से। यहाँ पर 100 नंबर पेपर होता है, यहाँ पर देखो 15 पढ़ने के लिए तो 3 घंटे का पेपर होता है, टोटली 3 घंटा 15 का पेपर होगा। यहाँ पर दो खंडों में विभाजित होगा, खंड आ और खंड बा में। अब पहला खंड आ यहाँ से स्टार्ट होता है, जो कि यहाँ पर 10 नंबर का क्वेश्चन आएगा। पहले यहाँ पर गद्यांश और पद्यांश में 5 नंबर गद्यांश क्वेश्चन यहाँ पर ये लिख कर रखा हुआ है, यहाँ पर देख सकते हो। यहाँ पहला क्वेश्चन यहाँ पर यह है कि आचरण की सभ्यता निबंध के लेखक कौन है। आचरण की सभ्यता निबंध के लेखक कौन है। देखो आचरण की सभ्यता निबंध, इसके लेखक का नाम बताना है। यहाँ पर 4 ऑप्शन दिया हुआ है, यहाँ पर तुक्का नहीं मारना, इसको याद कर लेना, ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, हर साल ये क्वेश्चन रिपीट होता है। तो यहाँ पर पूछ रहा है, पहला क्वेश्चन है कि रामचंद्र शुक्ल है या फिर महावीर प्रसाद द्विवेदी है या फिर अध्यापक पूर्ण सिंह है। यहाँ पे 4 ऑप्शन या फिर संपूर्णानंद है। अगर तुम पढ़े हो तो बिल्कुल आराम से लगा लो, या तीन तीसरा ऑप्शन सही होगा या अध्यापक पूर्ण सिंह या ऑप्शन सही होगा। आचरण की सभ्यता के निबंध के लेखक है ये। अब दूसरा क्वेश्चन यहाँ पर ये है कि देख लो यहाँ पे खा वाला है कि हिंदी नई चाल में, ठीक है, नई चाल में ढली यह कथन किस लेखक का है। अब ये कथन बताना किस लेखक का है, हिंदी नई चाल में ढली के लेखक कौन है। तो यहाँ बताना, यहाँ पे 4 ऑप्शन दिया हुआ है, ठीक है ना। इसमें कौन सा, अगर तुम अंधी मारोगे तो भाई गलत हो जाएगा, इसलिए मैं कहता हूँ इसको याद करना अच्छे से। यह क्वेश्चन आपके 2024 BOARD EXAM में आने वाला है। तो यह वाला तीसरा ऑप्शन सही होगा, भारतेंदु हरिश्चंद्र जो है हिंदी नई चाल के ढली, नई चाल में ढली के लेखक हैं। और देखो ग वाला ऑप्शन कौन सा है यहाँ पर, उसने कहा था कहानी के लेखक कौन है। उसने कहा था कहानी के लेखक कौन है, हर सा क्वेश्चन आता है। यहाँ पर यह हो गया जयशंकर प्रसाद है या फिर ये चंद्रधर शर्मा हो गया या फिर महावीर प्रसाद द्विवेदी ये दिए। यहाँ पर दूसरा ऑप्शन सही है चंद्रधर शर्मा गुलेरी। गुलेरी ने क्या किया था, उसने कहा था लेखक इनके ये मतलब इन्होंने रचना की थी आली। और घ वाला क्वेश्चन भी बहुत सिंपल है, ये हर साल क्वेश्चन पूछा, ये 10th class में भी क्वेश्चन है, ठीक है ना। चिंतामणि निबंध संग्रह के लेखक कौन है। चिंतामणि लिखा ना, चिंतामणि भाग 1 भाग 2 ये सब है रामचंद्र शुक्ल, ठीक है। इसका यार ऑप्शन सही है फोर्थ वाला। अब पांचवा क्वेश्चन लास्ट है, जो गद्य में 5 क्वेश्चन पूछे जाते हैं, 5 क्वेश्चन गद्य में सब एक एक नंबर के होते हैं। और इसको किस तरीके से कॉपी में करना है ये भी देख लें, किस तरीके बताना हो, किस तरीके कॉपी में करना है। कलम के सिपाही के रचनाकार कौन है, अमृत राय है, ठीक है। ये उपन्यास है, अमृत राय किसकी, कलम के सिपाही के रचनाकार है। इसको कॉपी में किस तरीके लिखना है जिससे कि आपके एक नंबर भी नहीं घटे, तो इस तरह ये देख लो कॉपी है, इस तरीके से लिखना है। तो फिर कॉपी में इस तरीके से लिखना है। यहाँ पे देखो खंड आ है तो खंड आ यहाँ डाल देना, और प्रश्नोत्तर संख्या 1 है तो यहाँ डाल देना प्रश्नोत्तर संख्या 1, और इस तरीके से लिखना है, ठीक है ना। पहले का देखो अध्यापक पूर्ण सिंह है, दूसरे का भारतीय हरिश्चंद्र, तीसरे का ये चंद्रधर शर्मा गुलेरी। इस तरीके से लिखना है। पर क्वेश्चन को नोट नहीं करना, टाइम नहीं वेस्ट हो जाएगा। 3 घंटे में आपको 100 नंबर पेपर करना है, तो इसलिए क्वेश्चन नहीं डालना। फिर यहाँ पे क्वेश्चन नंबर डाल देना। यहाँ पे एग्जाम देखिए एक ही नंबर यहाँ से देते जाए, एक नंबर एक नंबर, ठीक है ना। यहाँ पे पूरे 5 नंबर आपको यहाँ से मिल जाएंगे।
पाँच नंबर क्वेश्चन यहाँ पे हो गया, ठीक है ना, गद्यांश में। अब पाँच नंबर सेम पद्यांश में से क्वेश्चन आएंगे, वो भी बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं। और यहाँ पर दोस्तों दूसरा क्वेश्चन यहाँ पर ये स्टार्ट होता है, ये भी पाँच नंबर क्वेश्चन है, पद्यांश का क्वेश्चन है ये। पद्यांश से पूछा जाता है, पहला क्वेश्चन आ वाला है, प्रिय प्रवास रचयिता के लेखक कौन है। यहाँ पर चार ऑप्शन दिया हुआ है, मैथिली शरण गुप्त या फिर जयशंकर प्रसाद या फिर अयोध्या सिंह उपाध्याय हरिऔध। यहाँ पे एक और ये दिया हुआ है। यहाँ पर चार ऑप्शन में से कौन सा प्रिय प्रवास की लेखक अब तुम पढ़े हो तो बिल्कुल आराम से लगा दोगे मैथिली शरण गुप्त, ठीक है, पहला ऑप्शन पहले सही हो गया। अब दूसरा क्वेश्चन कौन सा है यहाँ देख लो, खा वाला है कि निम्नलिखित में से छायावादी के कवि हैं। अब देखो छायावादी कवि बताना, तुम पढ़े हो भाई महादेवी वर्मा छायावादी की है, बट यहाँ पे महादेवी वर्मा तो नहीं है, यहाँ पे ऑप्शन जहाँ चार ऑप्शन दिया हुआ है, ये छायावादी कवि नहीं है, कवि है, ठीक है, छायावादी कवि बताना कौन है, तो ये हो गया मुकुटधर पांडे। मुकुटधर पांडे क्या है, छायावादी कवि के मतलब युग के लेखक थे ये। अब यहाँ गा वाला क्वेश्चन पूछ रहे हैं, ये कंफ्यूजन वाला क्वेश्चन था, देख लो। यहाँ पर निम्नलिखित में से कौन सा कवि छायावादी युग के नहीं है। अब देखो नहीं पूछ रहा है कौन सा युग मतलब छायावादी कवि कौन नहीं है। देखो तुम पढ़े हो, देखो सूर्यकांत त्रिपाठी नहीं डाला, ये भी है, और महादेवी वर्मा ये भी छायावादी कवि है, और जयशंकर प्रसाद ये भी महादेवी वर्मा मतलब यहाँ पे छायावादी कवि है। अब बट ये अगेन देखोगे ये छायावादी कवि नहीं है, तो ये वाला ऑप्शन सही हो गया, ठीक है, ये सब गलत है। अब घ वाला क्वेश्चन देख लो, ये कौन सा है, रश्मरथी किस कोटि की रचना है, किस कोटि की रचना ये पूछ रहा है। तो यहाँ पर चार ऑप्शन दिया हुआ है, महाखंड है, महाकाव्य है, फिर खंड काव्य है, फिर गद्य काव्य है, या फिर मुक्तक है। यहाँ पर ये दूसरा ऑप्शन सही हो गया, खंड काव्य का, ये रश्मरथी की कोटि की रचना है। अब पांचवा लास्ट क्वेश्चन दे रहा है यहाँ पर ड वाला, बादल को घेरते देखा है, रचना किसकी है। अब देखो ये क्वेश्चन भी इंपॉर्टेंट है, नागार्जुन ने लिखा था, ठीक है ना, बादल को घेरते देखा, रचना इसकी नागार्जुन की। यहाँ पर टोटली दस नंबर क्वेश्चन हो गया, कॉपी में इस तरीके से सेम लिखना है, बिल्कुल बिल्कुल क्वेश्चन नहीं डालना, यहाँ पे सिर्फ आंसर आंसर लिखना है आपको, क्वेश्चन नंबर डाल के आंसर लिख देना। यहाँ पर पूरा दस नंबर मिलने वाले हैं। दस नंबर मिलने के बाद यहाँ पर तुम तीसरे क्वेश्चन पर आओगे, यहाँ पर आता है दस दस नंबर के दो गद्यांश पद्यांश, ये इंपॉर्टेंट है। अगर तुमने ये बीस नंबर तुम यहाँ से लेके आ गए सौ नंबर लाना बहुत ही ईजी हो जाएगा, बट बच्चे ये कर नहीं पाते, किस तरीके से इसको करने कॉपी में बताने वाला हूँ। यहाँ पर देखो, यहाँ पर दिया हुआ है गद्यांश आधारित निम्नलिखित प्रश्न का उत्तर दीजिए। यहाँ पर देखो क्या है, दो दिया हुआ है, पाँच पाँच नंबर के हैं, ठीक है ना। यहाँ पे देखो दिया हुआ है दस नंबर का यहाँ क्वेश्चन, यहाँ पर दस नंबर के यहाँ क्वेश्चन है, तो देखो पांच क्वेश्चन यहाँ पूछे जाएंगे, सब दो दो नंबर के। यहाँ सेम ऐसे अथवा करके एक और होगा, यहाँ पर एक दिया हुआ है, एक अथवा करके एक और दे, दो में से कोई एक करना हो, जैसे यहाँ पर देख लो, तो फिर यहाँ पर देख लो अथवा करके यहाँ पर ये वाला दिया हुआ है, इसमें से या फिर इसमें से कोई एक करना हो, इसमें कुछ होता नहीं, बहुत सिंपल यहाँ पर एक लिख कर दे देता है ये गद्यांश, ठीक है। इसका तो आंसर देना, यहाँ पांच क्वेश्चन पूछेगा, पूछ रहा है तो किस तरीके से करना है ये भी देख लो। यहाँ पर लिखा है, कहते हैं दुनिया बड़ी भुलक्कड़ है, केवल उतना ही याद रखती है जितने से उसका स्वार्थ साधना है, बाकी को फेंक कर आगे बढ़ जाती है, ठीक है। इतना लिखिए, इतना रेखांकित की गई है, इसको व्याख्या भी करनी होती है। यहाँ पर देख लो पूछ रहा है उपयुक्त गद्यांश के पाठ और लेखक का नाम बताना है। अब तुम ये पढ़ोगे, तुम तुम्हें हल्का बहुत, तुम इसको पढ़, हल्का बहुत तुम एक बार पढ़ लिए ना, स्टार्टिंग के तुम एक दो चैप्टर पढ़ लोगे, तुम्हें यहाँ से ये ये क्वेश्चन फंस जाएगा। कुछ नहीं होता, ये एक, एक, तुम गद्यांश के स्टार्टिंग दो चैप्टर पढ़ लो, ये फंस जाएगा। और तुम इसमें बताना है पाठ का नाम कौन है, इसके लेखक कौन है। तुम ये गद्यांश पढ़ोगे तुम समझ जाओगे, हाँ देखो यहाँ पर लिख दिया जाता है।
अशोक दिख रहा है ना, तो अशोक का फूल इसका पाठ का नाम हो गया। और लेखक थोड़े बहुत याद कर लेना अच्छे से, यहाँ यहाँ पर देखो किस तरीके लिखना है आपको। अथवा वाला क्वेश्चन यहाँ पे किए हैं, ठीक है ना, एक क्वेश्चन पीछे था, एक अथवा वाला किए हैं, तो यहाँ पर देख लो पाठ का नाम क्या है, अशोक के फूल हो गया। और लेखक का नाम क्या है, आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी। कितना सिंपल है ना, एक क्वेश्चन आपको यहाँ से हो गया, यहाँ पर क्वेश्चन नंबर डालोगे तो ये दो नंबर आपको यहाँ से मिल जाएंगे। फिर इसके बाद देख क्या कह रहा है, रेखांकित जो रेखा की गई है उसकी व्याख्या करनी है, व्याख्या करनी है तो व्याख्या किस तरीके से करना है ये भी देखो, यहाँ पे डालोगे हेडिंग व्याख्या और क्वेश्चन नंबर डाल दोगे। यहाँ पर द्विवेदी जी कहते हैं कि यह संसार बड़ी स्वार्थी है, यहाँ पर देखो लिखा होगा, कहते हैं कि दुनिया बहुत भुलक्कड़ है, तो इसे तुम ये किसके लेखक है, ये द्विवेदी जी हैं, वही कहते हैं, द्विवेदी जी कहते हैं कि संसार बड़ी स्वार्थी है, यह उतना ही बातों को याद रखती है जितने से उसका स्वार्थ साधना होता है, ठीक। और अन्यथा व्यर्थ व्यर्थ की बातों से बातों से वह अपने आप को बोझिल नहीं करना चाहता है, अब बाकी को अपेक बाकी उपेक्षित वस्तुओं को फेंक कर आगे बढ़ जाता है। यहाँ पर देखो इस तरीके से करना है, यहाँ पर कह रहे ना भुलक्कड़ है, हम यहाँ पर थोड़ा पढ़ोगे बिल्कुल यहीं से बना के तुम कर दोगे, दो नंबर यहाँ से मिल जाएंगे, इसमें नंबर नहीं कटते हैं। यहाँ व्याख्या दो नंबर करोगे, दो नंबर व्याख्या के मिल गए। और इसके बाद एक क्वेश्चन आगे देख लो कौन सा, ये पूछ रहा है तीसरा वाला कि अशोक विस्मृत करने का आधार किसे माना गया है, इसका आंसर देना किसे माना गया है। तो यहाँ पर देखो कितना सिंपल है, स्वार्थ वृत्ति को माना गया है। यहाँ पर लिखोगे अशोक की विस्मृत करने का आधार स्वार्थ वृत्ति को माना गया है। यहाँ पर एक वर्ड का क्वेश्चन था, यहाँ पे दो नंबर बिल्कुल मिल जाएगा, कुछ नहीं होता है क्वेश्चन में यहाँ पर। अब देखो तीसरा क्वेश्चन कौन सा, चौथा क्वेश्चन यहाँ पर है कि लेखक ने दुनिया को किस तरह का व्यवहार बताया है। वही बताया जो बहुत भुलक्कड़ होती है उसे उतना ही याद रखती है जिसने कि उसका साधना होता है, बाकी को उठा के सब फेंक देती है। और ऐसे यहाँ पर उठा के आपको लिख देना बिल्कुल बनाकर। लेखक ने दुनिया के व्यवहार को इस तरह बताया, इस तरह बताया है कि यह केवल उतना ही याद रखती है जितने से उसका स्वार्थ साधना होता है, बाकी को फेंक कर आगे बढ़ जाती है। भाई इतना लिख दोगे दो नंबर आपको यहाँ से मिल जाएंगे। फिर इसके बाद पांचवा क्वेश्चन कौन सा है, ऐसी पांच क्वेश्चन करने होंगे, बिल्कुल भी इसमें डरना नहीं, छोड़ना बिल्कुल भी नहीं है, पूरा दस नंबर मिलने वाले हैं। पांचवा क्वेश्चन ये है कि स्वार्थ का अखाड़ा किसे माना कहा गया है, तो बिल्कुल सिंपल है, किसे कहा गया है, पूरे संसार को कहा गया है, पूरे संसार को स्वार्थ का अखाड़ा कहा गया है। अब तुम इसी में सब पूरा आंसर सब इसी में लिखा हुआ है। यहाँ पर देखो कहा गया ना, सारा संसार स्वार्थ का अखाड़ा, वही तो क्वेश्चन यहाँ पूछ रहा है, है कितना सिंपल ना, कुछ नहीं करना होता है। और यहाँ पर देखोगे इसी सब सेम क्वेश्चन ऐसे पूछा है, तो यहाँ पर पूरे तुम्हें दस नंबर मिलने वाले हैं। ऐसे क्वेश्चन करना दस नंबर पूरे मिल जाएंगे। यहाँ से गद्यांश के दस नंबर लेके आने हो और सेम पद्यांश में भी दस नंबर लेके आने वाले, दस नंबर क्वेश्चन ये होता है। टोटली बीस नंबर आने वाले हैं। यहाँ देखो पद्यांश लिखा हुआ है ना, पद्यांश लिखना है और यहाँ पर ये थोड़ा दे देगा, ठीक है, स्टेटमेंट देगा, पद्यांश देगा, इसका ही ऐसे पांच क्वेश्चन दे देगा, पांच क्वेश्चन आपको करने होंगे। पाठ और लेखक का नाम बताने, व्याख्या करनी होगी, व्याख्या इसी में जो रेखांकित थी इसकी व्याख्या कर देनी है। यहाँ से आपको पूरा पाँच नंबर मिलेंगे, ठीक है ना, नहीं दस नंबर यहाँ से पूरे मिलेंगे, ठीक, दस नंबर यहाँ से मिलेंगे ये पद्यांश में से। टोटली बीस नंबर यहाँ से हो गए। यहाँ पे इसे लिख देना, ऐसे अथवा करके एक और क्वेश्चन आए तो अथवा कर दिखा है, पेज, पीछे पेज में एक और लिया हुआ है। तो फिर अथवा वाला क्वेश्चन ये है, ये भी दस नंबर क्वेश्चन है, ठीक है, दो में से कोई एक करना होता है। यहाँ पे पांच क्वेश्चन दिया हुआ है, शीर्षक का नाम और व्याख्या करनी होती है। और जस्ट यहाँ बीस नंबर लेके आने के बाद तुम यहाँ पे आओगे सीधे दस नंबर की यहाँ पर जीवन परिचय में। अब देखो 12th में साहित्यिक परिचय लिखना पड़ता है, साहित्यिक परिचय लिखना पड़ता है। देखो जीवन परिचय भी लिखोगे, साहित्यिक परिचय भी लिखोगे तो आपके पूरे 10 नंबर मिलेंगे। यहाँ पर देखो वासुदेव शर्मा वगैरह याद कर सकते हो, या फिर यहाँ पे एपीजे अब्दुल कलाम, ये हर साल ये क्वेश्चन पूछा जाता है, ये इसलिए इसको याद कर लेना। यहाँ पे देखो 80 वर्ड के समय में लिखना, मतलब सीमा जो शब्द है वो 80 वर्ड का होना चाहिए। और देखो यहाँ पर इन दोनों से किसी एक का लिखना होता है, उसकी प्रमुख रचनाएं लिखनी होती है। ऐसे गद्यांश में एक पद्यांश में 5 नंबर का यहाँ से आएगा, बहुत ही सिंपल, आप याद करके लिख सकते हो, इसमें बताने की जरूरत नहीं है। अब देखो यहाँ पर एक आता है छठे क्वेश्चन है, 5 नंबर का होता है, देखो 5 नंबर लिखा है ना यहाँ पर, और कह रहा है कि पंच लाइट या फिर ध्रुव तारा में से किसी एक कहानी का सं-, सं-, वो सारांश करना होता है, या फिर बहादुर कहानी का उद्देश्य स्पष्ट करना। देखो तुम उद्देश्य लिखो या फिर सारांश लिखो, बहुत सिंपल होता है। देखो पंच लाइट सबसे सिंपल है, दो ना, दो पेज में लिखो, दो पेज में लिखोगे आराम से तुम्हारे कितने मिलेंगे, 5 नंबर ही मिलेंगे। एक नंबर भी नहीं करता, बस राइटिंग आपकी सही हो, 5 नंबर पूरे मिल जाएंगे। कितना सिंपल है, 100 नंबर बहुत ही आसान है। और देखो आगे कौन सा है क्वेश्चन है, यहाँ 6 क्वेश्चन हो गए। अब छठे क्वेश्चन के बाद यहाँ पर स्टार्ट होता है सातवां क्वेश्चन। ये कह रहा है कि स्वपठित खंड काव्य के आधार पर किसी एक खंड के एक प्रश्न का उत्तर देना, इसमें से किसी एक का उत्तर देना जो आपके स्टेट में चलता है, जो आपके स्कूल में पढ़ाया गया हो। जैसे मान लो कि कानपुर या वगैरह में यहाँ पे ये चलता है मुक्ति यज्ञ, मतलब मुक्ति यज्ञ के बच्चे ये लिखेंगे मुक्ति यज्ञ, ठीक है, 3 से 2.5 पेज में लिखा जाता है, 5 नंबर आपको यहाँ से मिलेगा, ठीक है ना। इसका मतलब सारांश लिखना पड़ता है, इसका उद्देश्य लिखना पड़ता है मुक्ति यज्ञ खंड काव्य का। बस यहाँ पर जो आपके स्टेट में चलता है वो लिख देना यहाँ पर, ठीक है ना। ऐसे रथमूर्ति हो गया, यहाँ पर हो गया, त्यागपथी हो गया, या इसी ऐसे ही आपको लिखना होगा। अब बस यहाँ से करने के बाद आपको आता है यहाँ पर खंड ब स्टार्ट होता है। खंड बा में बहुत ही कुछ नहीं होता, बहुत ही सिंपल होता है। खंड बा यहाँ से भी 50 नंबर लेके आने वाले हो। तो पहले आठवां क्वेश्चन यहाँ पर स्टार्ट होता है का वाला। ये संस्कृत का दिया है, संस्कृत को 14 नंबर का आता है, दो ठो अनुवाद करने को दिखा है ना, अनुवाद करना है। यहाँ पर 7 नंबर का एक आएगा गद्यांश में, एक आएगा 7 नंबर पद्यांश में। इसका देखो कुछ नहीं होता, इसमें पहले 2 नंबर का तुम लिखोगे श्लोक लिखोगे, यहाँ पर दिया हो ना ये क्या नाम है, संदर्भ लिखोगे, संदर्भ लिखोगे, फिर इसका 5 नंबर अनुवाद कर दोगे। इसी बिल्कुल सेम लिखा हुआ, अनुवाद कर दो, बिल्कुल नंबर मिल जाएंगे। मैं इसमें नहीं बता रहा हूँ, वीडियो लंबी हो जाएगी। और ऐसी सेम देखो एक पद्यांश में दिया होगा, देखो अथवा में दिया है, दो में से कोई एक आपका फंस सकता है। और ऐसे सेम यहाँ पे ये दिया हुआ है, ठीक है ना, बौद्ध युग में सिद्धांत यहाँ पे ये दिया हुआ, इसका तुम उत्तर कर सकते हो। यहाँ से पूरे आपको मिल जाएंगे 10 नंबर, मतलब 7 नंबर यहाँ से मिल जाएंगे। और 7 नंबर यह खा में मिलेंगे, खा में 2 दिया होता है, एक कोई करना होता है। यहाँ पर श्लोक दिया, श्लोक में किसी एक का आपका अनुवाद करना, उसका एक देखो संदर्भ लिख देना है, संदर्भ से अनुवाद करना, यहाँ पर आपके पूरे मिल जाएंगे 7 नंबर। टोटली यहाँ पे आपके अनुवाद करने को 14 नंबर मिलते हैं, इसलिए इसको अच्छे से तैयार कर लेना, आपके बोर्ड एग्जाम में 70 नंबर, वो 100 नंबर बिल्कुल आराम से आ जाएंगे। अब नवा क्वेश्चन यहाँ पर ये कह रहा है कि निम्नलिखित मुहावरों में से किसी एक का अर्थ लिखकर वाक्य का प्रयोग कीजिए। बहुत ही सिंपल होता है, बचपन से पढ़ते हुए आ रहे हो। यहाँ पर देख लो कौन सा है, यहाँ 4 ऑप्शन दिया हुआ है, ठीक है, नहीं 4 दिया हुआ है, यहाँ 4 में से कोई एक का करना है। बहुत ही आसान है, 4 में से कोई एक करना नहीं कर लोगे भाई, तुम ना पढ़ के जाओ फिर भी कर लोगे, इतना आसान आता है। यहाँ पर देखो कि लिखा है आंखों का तारा होना, बहुत प्रिय होना, बहुत प्यारा होना, ऐसे लिखते हो मोहन अपनी माँ का आंखों का प्यारा तारा है, हो गया एक क्वेश्चन, 2 नंबर क्वेश्चन यहाँ पर हो गया।
और फिर यहाँ पर देख लो कौन सा कह रहा है, यहाँ पर दसवां क्वेश्चन है, बहुत ही सिंपल ये भी है, निम्नलिखित शब्दों के संधि विच्छेद सही विकल्प का चयन कीजिए। यहाँ पर बहुविकल्पी प्रश्न आ गई, यहाँ पर देख लो व्याकरण क्वेश्चन है ये। यहाँ पर ये कह रहा है कि निसंदेह का सही संधि विच्छेद कौन सा है। ये भी तुम बचपन से पढ़ते आ रहे हो, संधि विच्छेद बहुत आसान होता है। निसंदेह पूछ रहा है तो निसंदेह बा वाला सही हो गया, निसंदेह, ठीक है ना, ये वाला ऑप्शन सही हो गया। इसको अच्छे थोड़ा पढ़ लेना, याद हो जाएगा। और दूसरा दूसरा इसी में दिया हुआ है, ठीक है ना, यहाँ पे देखो इसका ये हो गया, इसका देखो कौन सा है, इत्यादि, ये भी संधि विच्छेद है, संधि विच्छेद कीजिए। इति धन आदि, कौन सा ऑप्शन इति धन आदि कहाँ पर है, ये है, बा वाला ऑप्शन, ये भी सही हो गया। अब देखो तीसरा क्वेश्चन क्या है, कह रहा है कि स्वागतम का सही संधि विच्छेद कौन सा है। अब देखो स्वागतम ये भी आसान है, सुधन आगतम, सुधन आगतम ढूंढ लो, ये है सुधन आगतम, पहला क्वेश्चन ऑप्शन सही हो गया। सुधन आगतम, यहाँ पर तीन क्वेश्चन होगा, संधि विच्छेद का आएगा, यहाँ से तीन नंबर आपको मिलेंगे, एक एक नंबर का है। अब दसवां क्वेश्चन देख लो कौन सा है। अब यहीं पे दसवें का ब वाला ऑप्शन ये दिया हुआ है, दिए गए निम्नलिखित शब्दों के सद मतलब शुद्ध विभक्ति कीजिए, उसका वचन लिखना है। यहाँ पर शुद्ध मतलब शब्द दिया हुआ पे शुद्ध शब्द करना होता है। जैसे यहाँ पर लिखा हुआ पहला ना, आत्मनि शब्द में विभक्ति और वचन बताएं। इसको थोड़ा बहुत इंपॉर्टेंट होता है, जो जो इंपॉर्टेंट है उसको पढ़ लेना है। देखो आत्मनि आ सकता है बोर्ड एग्जाम में, आपको पढ़ लेना। बहुत बच्चे इसको कर नहीं पाते, इसलिए थोड़ा रट्टा माले नहीं आता तो, तो नहीं आता है तो, या फिर अच्छे से थोड़ा पढ़ लेना। या फिर इसमें देखो आत्मनि लिखा है ना, आत्मनि शब्द के विभक्ति और वचन बताना है। तो यहाँ पर चार ऑप्शन दिया हुआ है। आत्मनि, देखो पहले इसमें वचन बताना है, विभक्ति बताना है, वचन बताना है। आत्मनि का जो विभक्ति देखोगे ये सप्तमी विभक्ति है और वचन है एक वचन, तो यह पहला ऑप्शन सही हो गया, एक वचन है, विभक्ति सप्तमी है। अब ऐसी सेम ऐसी एक और क्वेश्चन यहाँ पर ये है कि दो क्वेश्चन यहाँ पर आता है, नामने शब्द में विभक्ति और वचन बताना है। नामने शब्द में विभक्ति कौन सी है, यहाँ पंचम नहीं, पंचम नहीं है, चतुर्थी, यहाँ चतुर्थी दिया और वचन कौन सा, एक वचन, ये भी पहला ऑप्शन सही हो गया। यहाँ पर दो नंबर यहाँ से मिल गए, एक एक नंबर के मिलेंगे। और ग्यारहवां क्वेश्चन देख लो, वो भी इंपॉर्टेंट है बहुत ज़्यादा। ग्यारहवां क्वेश्चन ये है कि का वाला है, निम्नलिखित शब्द युग्मों का सही अर्थ चयन करना है। सही अर्थ चयन करना यहाँ पर ये दिया हुआ है, इसका कौन सा उत्तर सही होगा ये बताना है। यहाँ लिखा है अविराम, तो ये लिखा है या फिर अभिराम। अविराम और अभिराम का अर्थ बताना है। देखो अविराम मतलब होता है बिना रुके लगातार, तो ये लगातार ये हो गया। अविराम होता है सुंदर, यहाँ सुंदर तो नहीं है, वही ये है देखो बा वाला सही ना, बिना रुके और सुंदर, ये वाला ऑप्शन सही हो गया बा वाला, ठीक, बहुत ही आसान है। और ये पूछ रहा है दूसरा में, ऐसी एकदम सेम ऐसी ऊपर वाला है, विहग और विहंग में क्या अंतर है, मतलब इसका अर्थ कौन सा होगा। देखो विहग होता है आकाश, ठीक है ना, विहग होता है आकाश, यहाँ पर आकाश कहाँ थी, ये हुआ आकाश ये, और विहंग मतलब होता है पक्षी, तो ये वाला ऑप्शन सही हो गया दा वाला। एक नंबर आपसे यहाँ से मिल जाएगा, बहुत ही सिंपल है, आपके बोर्ड एग्जाम में हमेशा आता है ये, कुछ नहीं है, सौ नंबर लाना पेपर बहुत ही सिंपल है। अगर तुम यही लगा चलेगा एटी से नाइन्टी परसेंट तुम यहीं आ जाएंगे। अब ये देखो बा वाला ऑप्शन ये है कि निम्नलिखित शब्दों में से किसी एक शब्द के दो अर्थ लिखना है। दो शब्द, एक शब्द के कोई दो अर्थ लिखना है, जैसे यहाँ लिख सकते हो, इसका लिख सकते हो, कांड का लिख सकते हो, या फिर शिखा का लिख सकते हो, या फिर पक्ष का, कोई एक मतलब दो अर्थ लिखना है एक का, एक कोई चयन करना है, इसमें दो नंबर आपको मिलने वाले हैं। ग वाला क्वेश्चन ये है कि निम्नलिखित वाक्यांशों के लिए एक सही शब्द का चयन करके लिखिए। कोई सही मतलब इसका शब्द का चयन करके सही से लिखना है। अब देखो बहुत ही सिंपल होता है, ये एक मुहावरे टाइप का होता है। जैसे यहाँ पर देखो पहले का ये है, रास्ता दिखाने वाले को क्या कहते हैं, सबको पता है, मार्गदर्शक कहते हैं, या स वाला ऑप्शन सही हो गया। और जिसका कभी अंत ना हो, ये बचपन से पढ़ते हो, और इसका कभी अंत ना हो क्या होगा, अनंत, ये बा वाला ऑप्शन सही हो गया। यहाँ से एक एक नंबर भी मिलने वाले हैं। यहाँ ग हो गया, आप देख लो कौन सा क्वेश्चन है, यहाँ पलट के ग वाला करने के बाद यहाँ पे आता है घ वाला, ठीक है, ये भी दो नंबर क्वेश्चन है, बहुत ही आसान होता है। यहाँ पे कह रहा है, यहाँ पर निम्नलिखित में से किन्हीं दो वाक्यों को शुद्ध करके लिखना है। यहाँ पर थोड़ा मिस्टेक किया होता है, इसमें शुद्ध करके लिखना होता है। यहाँ पर देखोगे, पढ़ोगे तो बिल्कुल आराम से कर ले जाओगे। श्याम और मोहन बात कर रहा है, अब देखो श्याम और मोहन दो लोग हैं तो बात कर रहा नहीं होगा, कर रहे हैं, ठीक है ना, ये काट तो कर रहे हैं, बिल्कुल सही हो गया। एक नंबर आपको यहाँ से मिल जाएंगे, ठीक है ना। और एक और करना, दो करना होता है, जिससे यहाँ देखोगे तुम, यहाँ पर ये चंद्रमा आकाश में निकलता था, देखो निकलता था नहीं, निकलता है, यहाँ काट के है कर दो, बिल्कुल सही हो गया। बस दो नंबर आपको यहाँ से मिल जाए, कुछ नहीं है इसमें। फिर इसके बाद तुम ये याद कर लेना, ये तो भाई रटा रटा है, बचपन से होता है, श्रृंगार रस, हास्य रस या फिर वात्स्यायन रंग का अर्थ, इसमें तो कोई एक लिखना होता है, अथवा करके दिया हुआ है, उदाहरण सहित परिभाषा लिखनी है। ऐसी यमक और रूपक का लिख सकते हो, चौपाई और सोरठा लिख सकते हो। दो दो नंबर यहाँ से मिल जाएंगे, छः नंबर यहाँ से मिल जाएंगे। फिर इसके बाद एक पत्र लिखना होता है तेरह नंबर में, देखो शिक्षा ऋण प्राप्त करने के लिए बैंक प्रबंधक को आवेदन पत्र लिखना है, आवेदन पत्र लिख सकते हो, या फिर एक तुम एक और पत्र आता है महापौर के लिए जो समस्या है नगर में, नगर में जो समस्या है उसके लिए एक पत्र आता है, जिसमें से कोई आसान जो लगे वो आपको लिख देना, ठीक है ना, बिल्कुल सिंपल होता है। और लास्ट में आता है नौ नंबर का निबंध आता है, इसको बिल्कुल नहीं छोड़ना, लास्ट में इसको टाइम बचा के रखना है कम से कम बीस से पच्चीस मिनट, जिससे कि आप चार से पाँच पेज निबंध लिख सको, जिसमें आपके नंबर पूरे मिल जाए। बच्चे इसी में गलती करते हैं, एक पेज में निबंध लिखते हैं, नंबर उनको नहीं मिल पाते हैं। और यहाँ तुम करना, यहाँ पर देख लीजिए, पहला क्वेश्चन ये है कि पहला ये है कि यहाँ पर पर्यावरण संरक्षण की आवश्यकता क्यों है, पर्यावरण बचाना क्यों आवश्यक है, इस पर लिखना है। पांच ऑप्शन दिया, पांच में से किसी एक का चयन करना है, उस पर हेडिंग बाय हेडिंग लिखना कम से कम तीन से चार पेज। तो यहाँ से पूरे तुमको नौ नंबर मिल जाएंगे। मेरे प्रिय उपन्यासकार इस पर लिख सकते हो, या फिर भारतीय कृषियों की समस्या एवं समाधान इस पर भी लिख सकते हो। किसी भी लिखो, नौ नंबर यहाँ पर मिलने वाले, अच्छी राइटिंग में लिखना, हेडिंग में हेडिंग लिखना, पूरे नंबर यहाँ मिलने वाले हैं। देखो यहाँ से तुम्हारे पास सौ नंबर कंप्लीट हो गए। तो ये फिर था भाई सौ नंबर का पूरा पेपर था। अगर तुम इसको तैयार कर लेते हो आपके बोर्ड एग्जाम में, यहाँ से तुम आराम से 80 से 90 परसेंट लेके आने वाले हो। बहुत ही सिंपल क्वेश्चन था, यही क्वेश्चन बार बार रिपीट होते हैं। अगर वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करना, अपने दोस्तों को भी शेयर कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अगर चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना।